नमस्कार आदरणिय मित्रों जैसा कि हमने पहले आपको सुचित किया था कि हम आपके मत्थ तीन सीरीज के साथ आएंगे तीन बिल्कुल अलग अलग बिश्यों पर प्रतम बिश्य हमारा रूल दर रेगुलेशन होगा जो कि आपके जीवन में आपके समस्त योजनाओं आपक आपको आउवद कराएंगे आपसे मध्य उपस्तित होंगे आपके प्रस्टों का उत्तर के साथ यह एक हमारा पहला कारेकरम है जिसके दो इपिशाड हम लोगों ने कर लिये हैं और दूसरा कारेकरम हमारा है ब्रस्द बुसेस का बियॉंड बाउंडरी और तीसरा है ट्रे पिशाड हम आपके साथ हम आपके मत्य हैं ब्रस्ट बुसेस इसका साब्धी कर्थ होता है कि जितनी भी जाड़ियां है जो जम गई है हमारे आज-पास उनको साफ किया जाए तो मेरा कथन बिलकुल इसपस्ट है कि यह एक सम सामय की विशह पर हम आपसे बारता करेंगे इस एकrickouse क्राव में आपको एक आश्वस्त करता हूं एक कि मैं जोभी तक्त्हे इस कार्कम में रखोंगा सबसीकर्वकत के रूप में नहीं रखोंगा नकिसी सरकारी वह गैर संगत्र हैiche आयर्वेद के विद्यार्थी के रूप में जो मैंने विगत 36 वर्सों से मैं 1986 में मेरा प्रवीश हुआ था बीएमस में लाबाद दिश्विद्धाले से बीसी खरने के बाद CPMT के मार्द्यम से तब से मैं जो आयर्वेद को देख सुन रहा हूं राज 2023 तक तो वो मुझे कि हमारी प्रगती किस दिशा में है और किस दिशा में हम कहां तक पहुंचे हैं और कितना पहुंचना बाकी है किस किस समय में हम लोगों की डिमांड हुई किस किस समय में हम लोग उसको पूरा नहीं कर पाए और आज की तारीक में हम लोग क्या कर पा रहे हैं और कैसे हैं इ कि मैं शुरुवात करना चाहता हूं कि कासी इंदू विश्मिद्याले से ही कासी इंदू विश्मिद्याले तक ही सिमित नहीं रहूंगा कि मैं कि सभी संस्थाओं तक पहुंचूंगा और जो मेरा एक ब्यक्तिगत अनुभाव है चतिस वर्सों का उसके बारे में हम आपसे वर्था करेंगे पहली बात तो मुझे बार-बार एक कोड करने का इच्छा हो रही है वो यह इजब सान 1986 में 1986 में I got my admission into the B.A.M.S first year at Rajki Ayurvedic College Garukul Kangani Hargwar the then Uttar Pradesh in 1987 two teachers who are attached there Dr. Vidot sir and Dr. Arun Kasik sir invited two very very prominent scholars your visionaries of Ayurveda to deliver the lecture there in my college and we were in the second year of the B.A.M.S and what was the motive of the those two lectures was that Ayurveda is at crossroad Ayurveda एक चौराहे पर खड़ा है हमें अपने रास्ते तय करने हैं निश्चित करने हैं कि हम किधर जाएंगे यह बात हुई कपकी 1987 जब मैं आज भी भी द्यारती हूं लेकिन तब इन्रोल्ड भी द्यारती थी था B.A.M.S दिती वर्सका आईए जब मैं 2000 में जाम नगर की सेवा में पहुचा और मुझे बहुत सारे अउसर तुरंत मिले बड़ा स्वभागे साली रहा मैं कि तुरंत 2001 मैं यह कोईँगी 2000 से ही मैं आज उस विभाग से जुड़ गया और यह जाम नगर की महिमा थी और वहां जब मै मैंने तमाम बैठकों में भाग लेने लगा तो बहुत बड़े-बड़े मनीशियों से आईरवेद के चर्चा होती थी मैं एक छोटा सा प्रवक्ता जागरुकता से अपने प्रस्ण उनके सामने रखता था तो यही प्रस्ण उस समय भी आता था और वो कहते थे यही सब्द होता था एक दम जो मैंने 1987 में सुना था 2004 में कि आयरवेदा एट क्रॉस्ट अब उसके बाद जब हम 2014 में जब मांगनी प्रथान मंत्री मोदी जी ने आविश मंत्राले हम लोग को दिया वर्ड आयरवेदा कॉंग्रेस के बाद तो उस समय भी एक चर्चा चली थी और 2012 16- традиz religious अभी आथा था यहीं का अगरेस को अबी अपनी दसा-दिर्थाृत करनी प्यान जब 2023 की बैठकों की बात होती है और जाक टीजन में बैठक होती है। को शोच्म के नहीं पर होती है कारिकरमों के उल्सकंगा होती है पुल सभुब विद把 दशाद ट्यceğ करनी है मेरे समझ में नहीं आता कि कि दसा देसा कब से हो रही है और अभी कब तक होगी कि और हम क्यों नहीं एकमत्ष्पा पाते हैं हम क्यों नहीं एकमत्ष्पो करके उसी दिसा में सभी लोग एक साथ प्रयास करते हैं कि नहीं हमें हमारी अच्छे से हो हमारी ग्लोबल हो नहीं सभी लोग अपनी अपनी ढपली अपना अपना राग बजा रहे हैं तो ऐसे तो आयरुवेद का विकास नहीं होने वाला है यह एकड़म से तथ्य है सत्य है आए थोड़ा से मैं और पीछे चलता हूं जब मैं जामनगर में था अभी वहीं मानसिक रूप से या कहीं ऐसा मुझे यह सब्सक्राइब करना चाहिए हम सभी लोग सब जगह पर हैं तो वहां माननी मुख्यमंत्री गुजरात श्री नरेज मोदी जी अंतराश्री शात्राव और गेस्टाउस का उध्गाटन करने के लिए पधा लेते यह बात सन 2005 की और जब उन्होंने सभा की और सभा में मुझे भी औसर मिला था कि मैं मंच पर सहायता करूं मंच पर कुछ बातें प्रोफेसर हम चंदोला साहब के साथ तो जो भाशन मैंने माननी मुख्यमंत्री त में सुना तो उनका जो हम से लोगों को प्रदेश था उनुक्त की चोपड़ा कमेटी उन्होंने चर्चा की उडप़ा कमेटी की इनुकि पर मुख्यमंतरि न सभी समयां के recommendations को जानतें और फिर मुझे वो भी याद है इसन 2014 में जब वो प्रधानमंत्री के रूप में दिल्ली के वाड़ आयरोज़ा कॉंग्रेस में आये तो उन्होंने बात की और एक कहानी सुनाई थी होटल के मालिक कि तो यह सारे के सारे विसे में आपके सामने इसलिए स्थापित कर रहा हूं कि हमें अब भी भी हम अपनी दिसा ड़िषा अन्य कर पाये हैं कि हमें क्या चाहिए हमें क्या करना चाहिए हैं क्यों हमारे मध्य कम से कम नब्य प्रतसतоловागों तो pressing दस प्रत्स दो हमेशा अलग मत रखेंगे हर जगळा रखते हैं लोगतन्त है और अवस्य रखेंगे ले सब एक मत होकर की दिसामिल चाले कि इसके पीछे क्या का रहा है कि इसके पीछे कौन से चोच हावी है मैं एक सोच साथ ये भी हो सकती है जो कि प्रोफेसर अमेस भगेल साहब कहा करते थे कि आरवेट में जब तक डेड़ का फंडा नहीं भी खतम होगा तब तक का विकास नहीं होगा मितलों डेहर का क्या है सब्दों में कि कि एन रही टो मैं जानता हुँ और दूसरा आधि ऑर मेरी संतान जानती तो कि यहां प्रभावी से मैं जो जानता हूं सक्वावी मैं ओही तो ही शथ्य कि हम जब देखते हैं इसा क्यो है और प्रस्थपकर कर रहा है जैसा कि अन्हें विग्यान करते हैं प्रांगे सक्रण बोश्ची होती हैं उनके इंटरनेशनल संगठंग हैं और वो किसी मुद्दे को आपस में विचार मिमर्स करके एक बत पर उसको पब्रिस करते हैं हमारे ऐसा क्यों नहीं हो रहा है हमारे यहां सब कोई अलग-अलग क्यों चल रहा है जिससे कि मैं यह मानता हूं घर्तिगत रूप से कि आयर्वेद की अवनत ही हो रही है अभी भी हम पिछले मैं अपने भी द्यार्थी जीवन से शुरुआत करता हूं कि 1987 से मैं सुन रहा हूं आयर्वेदा एट क्रास्वोर्ट और आज भी जब जैपूर में एक बैठक हुई थी अभी मार्च में फर्वरी में वहां भी मैंने यही देखा अलग-अलग बिचालहाराय आई आयर्वेद के सोद को लेकर कब तक कब तक पस्नी है कोई भी चीज में डिटरी नहीं है हमारे साथ कोई भी किसी भी रूप में किसी भी विशेपर बात करने लगता है हमारी जो रेगुलिटरी एजनसीज हैं वो अपने दायरे में अच्छा कार्य करने की जरूर कोशिस कर रही है इसके लिए उनको साध्युवाद हो लेकिन है धरातल पर ऑजोर इंस्पेक्षन तारीख के बाद जिताज कि में इस्पेक्षन हुआ एक दिन गहीं दो कि उसके बाद वर्थ्ष भर उश्कालिस किया स्थितिती है कोई पूर्साहाल है कोई रिकार्ड है कोई जानकारी है कोई सिस्ट्रम है बस दो दिन के लिए वो जगह ठीक है उसके बाद यह स्थितिक करीवर 80% कालेजिस के मैं उन सभी कॉलेजिस को बहुत इमांदारी से अपना कारे कर रहा है उन सब का भूरी बूरी प्रसंसा करता हू हूं तो सादुवाद देखता हूं मगर यह नहीं कि कि मिस्वार्टी जो होनी चाहिए कि सिंस्यर होनी चाहिए जोकेशन के लिए दुर्भाग किसे नहीं है और यह स्थिति खाली अईरवेद में नहीं है अभी मैंने दो दिन चार दिन पहले निउस पड़ी कि कि एंसीम ने 36 मेटिकल कॉलेज़ की माननेता रद कर दी जिसमें कि कुछ गुछ गौवर्मेंट के विए मेटिकल कॉलेज तो हम इससे दिस्टिफाइए नहीं कर सकते कि नहीं वह कर रहा है उनके गलत हो रहा है तो हम भी गलत करेंगे यहांसा नहीं होना चाहिए ना क्यों कि वह कुछ भी करें हो स्वतंत्र हैं उनकी बैस्विक माननेता है उनके एंटिबार्टिक से दस लाख लोग वार्सिक रूप से अमेरिका के अस्पतालों में अपना जीवन गवा रहा हैं उसका कोई लेखा जोखा नहीं है लेकिन आयर्वेद की एक लेट पॉजनिक से एक सब्सक्राइब हो जाती है तो पूरे संसार में इसका डंका वस्ता है तो हमें ज्यादा सावधान रहने की जरूरत है एक केस आयन्वेद का बिगड़ता है तो कितना उचलता है उस पर आप सब लोग जानते हैं उनके कितने केसे खतम होते हैं उस पर कोई चर्चा नहीं होत है कि क्योंकि वो शार्म भौमिक संप्रभुता के साथ हैं और हम कमजोर हैं और अभी थी अपनी गसा दिशा प्रतिकार करेंगे कब हम मजबूती से प्रतिकार करेंगे कब हम मजबूती से अपने तथ्यों को रखेंगे इसकी ही आशकते हैं अब अगर बात करें आगे की तो करता हूं और इस विकास आत्राप कर हम लोग कई जगह जाएंगे बड़ी तीखी बात करूंगा जो कि सच्ची होगी और हमें उसमें विचार करना होगा work भारत्रद्र पंडित मदल मौहल मालवी जी तरीस इंदुश्विज्विद्याले की स्थापन का किया सोच है मुझे बृश्विज्विद्याले की स्थापना करणी मिश्विद्याले में नि चारव हुने एकète इकशेएंट पेपर लिखा नि continuing वारा में उन्हें दूसरा पेपर लिखा कई बात्तपुन विद्वानों ने और 1916 में पर्लियमेंट एक्ट के थर कासे इंदु विश्वुद्याले की स्थाफना हुई देखिए 1904 में भी माल्मी जी ने लिखा कि हम पांच महा विद्वाला महा विध्याले महिला महा विद्याले सोचे कि 1904 में ही मालमी जीने आयरवेद महाविद्याले का कॉंसेप्ट लिया था और महिला महावद्याले का गंभर्व म्यूसिक की सेम उनीसोव बारह तक ले आयotz विचारदाना हमकी नहीं बदले हुआ चाहते तो उससे में भी इस्थापना कर सकते थे जेक्पने के लाएप उन्हें आर्वेद महाविद्धाले पुना कला महा विद्धाले विग्यान महाविद्धाले और गंधर्व महाविद्याले और महिला महाविद्याले और 1916 में कॉंसेप्ट स्थाफित हुआ लेकिन ततकालें रूप से कई चीज़ें घटित हुई तो आयरवेद की स्थाफना 1922 में कासी इंदो विश्विद्याले में कि डिपार्टमेंट आफ ओर्यंटल लर्निंग की यूनिट के रूप में हुई आयरवेद अब यह देख लिजिए आप की कि 1922 और 1927 में आयरवेद कॉलेश पून रूप में खुला जब भारत प्रत्ना पंदित मालवीजी महराज को अखिल भारती आयरवेद महा सम्मेलन का अध्यक्ष निफ्ट किया गया हरिद्वार में जो सबसे पुरानी संस्ता है आयरवेद की 1907 से उसकी कहानी रभी आएग करके की थे वो त्याग था और उसी वहां सम्मेलन की जो है अध्यक्ष मालवीजीय महराज हुए और उन्होंने आकर के फुल फ्लेश दून का कॉंसेप्ट तो था ही आरवेद महाविद्ध्याले पूरा आप हिस्ट्री आप बनारस इंदिनोसिटी बहुत मोटी पुस्तक ह पुस्तक की समय है मेरे पास लेकिन विभाग की में है मैं आवास से बोल रहा हूं क्योंकि मैं आवकास पर हूं तो मैं उस पुस्तक को नहीं लगा पाए ले लेकिन आप देखिएगा अमेजन पर भी है हिस्ट्री आप बनारा सिंद्ध इन्वर्सिटी और उसमें उस कांसे सब्सक्राइब के रोग उनिस्व सताइस में पूरा एक अर्वेधिक कॉलेज खुल गया तो उनिस्व बाइस 1922 और ये है 2023 पूरे सौ वर्स हो गया वी है कम्पलिटेट हंड्रेड इयर अधुकेशन आफ अर्वेधा इन इंस्टिटूट आप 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 कि मिल्सप्तिट नेकिनन आपते में ड्याम कि का आप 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 आपं आप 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 साप्टिट these um अबाव्य। visit 01He R हमॉू única क пал hecho kthe police officer on a д विज़रे किस्छोर इस कम्वेशने सा Silo लिओ किलेश्यी साथ प्राइ्ट यी जैिर फ्रावłe्नी प्रावरे प्रावं साथ इस क्लिव ने लुट इस नौट की अवित साथ एट इस नौकाजमी में इस दिर नौकाजऑत। वैंसल लूल्ग वने साथ कि मैं प्रावत कि अनियुज कि एसलिओ के पारोड लिवन ओड़ सबक्विकी स स disappointed इसने व है प्राव सिस्टेजिक अइस सब्सक्राइब नु बिचेश बीज़ जब ब्रेख dealing प Byeर्ण आख इसने हाज है कि एफ एद नु आए नि अनियुन तो यह तो ऐसी परिशर्चा है लेकर के हम इस समसामय कहीं में आएंगे और ब्रस्द भुसस यह जितनी जाड़ियां है उनको हम खतम करें और क्या जाड़ियां है उनको पहचान करना पड़ेगा अरवेद के नाम पर नजार ने कितने जैसा कि मैंने टाइटिल दिया है कितनी चीजें हो रही जो आरवेद है ही नहीं किसी रूप में नहीं है वह अरवेद कि लेकिन उनको प्रोसाहित किया जारा है और दुरभाग्य का विसे है कि स्वैम आईरवध्यग्यों के द्वारा स्वैम सरकारी संस्थाओं के द्वारा तो जब तक हम इन चीजों से अलग नहीं होंगे हम एक पस्ट नीती पर नहीं आएंगे तब तक हम 1987 से जब मैं बीमे सेकेंडियर से सुन रहा था और 2023 तक जब मैं आज एक आचारे के पत्पर्व और विद्याठती हूं मैं यही सुन रहा हूं अभी लगाता कि अईरवेद को अपनी दसा और दिसा तैंक करनी बाकी है तो कब तक कब तक बस इस पर विचार करिए अगले अंक में मैं फिर आऊंगा और इनी एक जोलन समस्या पर आऊंगा किसी संस्थान के साथ आऊंगा किसी नीती के साथ आऊंगा आपके सहयोग की अपिछा है आप मुझे मेरी जानकारी बढ़ाएं और मैं उन चीजों को अपने समस्त आपके समस्त सबके समक्ष विश्व के समक्ष भारतियों लोग के समक्ष रखूंगा जिस पर कि कम से कम हम तो अपनी दसा और दिसा तो अपताय कर लें अगले सो वर्सों के लिए अम्रित काल में तय कर लें अगले पचास वर्सों के लिए 2047 तक के लिए कि ऐसे ही हम चलते रहेंगे एक विद्यार्थी कि यह व्यता है जो 1987 से सुन रहा है कि आयर्विदा सब्सक्राइब करेंगे आपसे धन्यवाद पुनह इस इपिशाड में मुनाकात होगी और ऐसे ही किसी जोनंत मुद्धे पर बड़ी बेबाग चर्चा हम करेंगे आपसे धन्यवाद